नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Dhananjay Mishra पर। आशा करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Dhananjay Mishra. दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे 8 नवंबर से संबंधित महत्वपूर्ण Current Affairs के बारे में। तो आइए इस सीरीज को स्टार्ट करते हैं। इस सीरीज का पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में संयुक्त तटीय सुरक्षा अभ्यास सागर कवच कहाँ पर संपन्न हुआ है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, उड़ीसा। अभी हाल ही में उड़ीसा में संयुक्त तटीय सुरक्षा अभ्यास सागर कवच संपन्न हुआ है। यह उड़ीसा के पाराद्वीप तट पर संपन्न हुआ है। यह उड़ीसा और पश्चिम बंगाल सरकार के सहयोग से संपन्न हुआ है और यह दो दिवसीय सैन्य अभ्यास था। अब उड़ीसा में संपन्न हुआ है तो उड़ीसा के बारे में देख लेते हैं। उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर है। उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक हैं। उड़ीसा के राज्यपाल गणेशी लाल हैं। उड़ीसा में लोकसभा सीटों की संख्या 20 है। राज्यसभा सीटों की संख्या 10 है। विधानसभा सीटों की संख्या एक सौ सैंतालीस है और उड़ीसा में कुल 30 जिले हैं। चिल्का झील, सिमलीपाल नेशनल पार्क और भीतरकनिका नेशनल पार्क ये भी आपका उड़ीसा में ही स्थित है। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। दूसरा प्रश्न है, हाल ही में बुल स्ट्राइक अभ्यास कहाँ पर संपन्न हुआ है? तो इसका सही उत्तर है option number B, Andaman Nicobar द्वीप। अभी हाल ही में अंडमान निकोबार द्वीप में बुल स्ट्राइक अभ्यास संपन्न हुआ है। यह निकोबार ग्रुप ऑफ आइलैंड के टेरेसा आइलैंड पर संपन्न हुआ है और यह तीन दिवसीय अभ्यास था जो कि भारत के तीनों सेनाओं अर्थात थल सेना, वायुसेना और नौसेना के सहयोग से संपन्न हुआ है। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। तीसरा है, हाल ही में सिस्का ग्रुप ने अपने नए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो इसका सही उत्तर है option number D, Rajkummar Rao. अभी हाल ही में अभिनेता राजकुमार राव को सिस्का ग्रुप ने अपने नए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया है। सिस्का ग्रुप यह एक इलेक्ट्रिक प्रोडक्ट बनाने वाली कंपनी है और सिस्का का एलईडी बड़ा ही फेमस है, आप देखे होंगे। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। चौथा प्रश्न है, हाल ही में प्लास्टिक लाओ मास्क ले जाओ नामक पहल का शुभारंभ कहाँ पर किया गया है?
तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, देहरादून। अभी हाल ही में देहरादून में प्लास्टिक लाओ और मास्क ले जाओ नामक पहल का शुभारंभ किया गया है। इस पहल का शुभारंभ देहरादून नगर निगम के द्वारा किया गया है। इसका मुख्य उद्देश्य कचरे के खतरे से निपटना तथा कोविड नाइन्टीन के प्रसार को कम करना है। अब देहरादून में किया गया है। अब उत्तराखंड के बारे में देख लेते हैं कि उत्तराखंड देहरादून में है। उत्तराखंड की दो राजधानियां हैं, पहला है देहरादून और दूसरा है गैरसैंण। गैरसैंण उत्तराखंड की ग्रीष्मकालीन राजधानी है। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत हैं। उत्तराखंड के राज्यपाल बेबी रानी मौर्य हैं। उत्तराखंड में लोकसभा सीटों की संख्या पाँच है, राज्यसभा सीटों की संख्या तीन है, विधानसभा सीटों की संख्या इकहत्तर है और उत्तराखंड में कुल तेरह जिले हैं। जिम कार्बेट नेशनल पार्क और फूलों की घाटी चमोली ये भी आपका उत्तराखंड में ही स्थित है। नैनीताल, राकसताल, खुरपाताल ये सभी झीलें उत्तराखंड में ही स्थित हैं। दोस्तों, अगर आप इस वीडियो का पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए टेलीग्राम के लिंक पर क्लिक करके आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं या टेलीग्राम पर study with Dhananjay Mishra search करके भी आप इस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम पर प्रत्येक दिन पूर्व की परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नों को क्विज के रूप में सॉल्व कराया जाता है, तो आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करके और क्विज को सॉल्व करके अपने तैयारी को नई दिशा दे सकते हैं। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा तथा बेल आइकन को अवश्य दबा लीजिएगा। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। पांचवा प्रश्न है, हाल ही में आईडीएफ के बोर्ड में किसे शामिल किया गया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, दिलीप रथ। अभी हाल ही में दिलीप रथ को आईडीएफ के बोर्ड में शामिल किया गया है। यह वर्तमान में राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड के अध्यक्ष हैं। अब इनको आईडीएफ में शामिल किया गया है तो आईडीएफ के बारे में देख लेते हैं। आईडीएफ का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल डेयरी फेडरेशन। आईडीएफ का स्थापना 1903 में हुआ था और आईडीएफ का हेडक्वार्टर ब्रुसेल्स बेल्जियम में स्थित है। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। छठवां प्रश्न है, हाल ही में संपन्न हुए ग्लोबल इन्वेस्टर्स राउंड टेबल 2020 सम्मेलन की अध्यक्षता किसने किया है? तो इसका सही उत्तर है option number B, Narendra Modi. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा अभी हाल ही में संपन्न हुए ग्लोबल इन्वेस्टर्स राउंड टेबल 2020 सम्मेलन की अध्यक्षता किया गया है और इस सम्मेलन का जो आयोजन हुआ था वो वर्चुअली किया गया था और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इसका अध्यक्षता वर्चुअली जो है कि संबोधित किया। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। सातवां प्रश्न है, हाल ही में ओपेक इंडिया संवाद की चौथी बैठक की सह अध्यक्षता किसने किया है? तो इसका सही उत्तर है option number C, Dharmendra Pradhan. अभी हाल ही में केंद्रीय पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री धर्मेंद्र प्रधान जी ने ओपेक इंडिया संवाद की चौथी बैठक की सह अध्यक्षता किया है। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। नौ आठवां प्रश्न है, हाल ही में इसरो ने 10 उपग्रहों के साथ P S L V C forty nine satellite को कहाँ से लॉन्च किया है? तो इसका सही उत्तर है option number A, Andhra Pradesh. अभी हाल ही में इसरो ने सी जो है कि टेन दस उपग्रहों के साथ P S L V C forty nine satellite को आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया है। यह पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल का इक्यावनवां संस्करण जो है कि इक्यावनवां मिशन है। अब इसरो के द्वारा किया गया है तो इसरो के बारे में देख लेते हैं। इसरो का फुल फॉर्म होता है Indian space research organisation. ISRO का स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था। इसरो का हेडक्वार्टर बेंगलुरु में स्थित है और इस वर्तमान में इसरो के अध्यक्ष के सिवान हैं। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। नौवां प्रश्न है, हाल ही में हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो इसका सही उत्तर है option number A, Gyanendro Ningombam. यहाँ पे आधा म नहीं रहेगा तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option number A, Gyanendro Ningombam. अभी हाल ही में ज्ञानेंद्रो निगोम्बम को हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है और यह मणिपुर के रहने वाले हैं। हॉकी इंडिया का स्थापना 20 मई 2009 को हुआ था और हॉकी इंडिया का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में स्थित है। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। दसवां प्रश्न है, हाल ही में राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस कब मनाया गया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, सात नवंबर। अभी हाल ही में सात नवंबर को राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस के रूप में मनाया गया है और प्रत्येक वर्ष सात नवंबर को राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस के रूप में मनाया जाता है। पहली बार राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस 2014 में मनाया गया था और यह नोबेल पुरस्कार विजेता मैरी क्यूरी के जयंती के अवसर पर प्रत्येक वर्ष सात नवंबर को मनाया जाता है। आइए अब कल का प्रश्न देखते हैं, जिसका सही उत्तर बहुत से लोगों ने कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताया था। तो कल का प्रश्न था कि हाल ही में सौर ऊर्जा से चलने वाली भारत की पहली ट्रेन का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर था ऑप्शन नंबर बी, केरल। अभी हाल ही में केरल में सौर ऊर्जा से चलने वाली भारत की पहली ट्रेन का उद्घाटन किया गया है और इस प्रश्न का सही उत्तर देने वालों का नाम इस प्रकार है: रितु ओझा जी, सुरेश चौधरी जी, मनीष कुमार जी, अमित कुमार जी, जितेंद्र कुमार जी, संदीप जी। आइए अब आज का प्रश्न देखते हैं, जिसका सही उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। तो आज का प्रश्न है कि हाल ही में पेरिस जलवायु समझौते से आधिकारिक रूप से कौन सा देश बाहर हुआ है? तो इसका ऑप्शन दिया गया है और इसका सही उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा तथा दोस्तों में शेयर कीजिएगा। उम्मीद करते हैं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको आसानी से समझ में आई होगी, किसी प्रकार के कठिनाइयों का सामना नहीं करना पड़ा होगा। ऐसे ही वीडियो प्राप्त करने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तथा बेल आइकन को अवश्य दबा लीजिएगा, ताकि मेरे द्वारा दी गई जितनी भी महत्वपूर्ण वीडियो की अपडेट होती है वो आप तक सही समय पर और आसानी से पहुंचता रहे। आज के लिए इतना ही, दीजिए इजाज़त, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।